आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. Our question is Rahul's present age is 4 by 7th of his father's present age and 4 times his son's age 3 years ago. If the average of the present age of all three is 33 years, then what is the difference between the Rahul's son's present age and Rahul's father's present age? चार ऑप्शंस गिवन है और इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग सॉल्व। तो यहाँ पर एक तरफ देखेंगे Rahul की एज, एक तरफ उसके father की और एक तरफ उसके सन की। Rahul की एज बोली गई है फोर बाई सेवेंथ है उसके father की एज की, तो father की एज हम एज्यूम कर लेते हैं सेवन टाइम्स ऑफ के, तो Rahul की एज father की फोर बाई सेवन टाइम्स, तो Rahul की एज आ जाएगी फोर के। अब बोला गया है Rahul की एज है four times of his son's age three years ago, तो Rahul की एज फोर के ये बराबर है फोर टाइम्स ऑफ सन की age three year ago son minus three, तो यहाँ से फोर से फोर कटेगा तो सन की एज आ जाएगी S is equal to K plus three. यहाँ से अब लिखेंगे सन की एज के प्लस थ्री। आगे दिया गया है इनका एवरेज है थर्टी थ्री ईयर्स, तो यहाँ से इनका एवरेज थर्टी थ्री ईयर्स है, तो हम निकालते हैं इनका सम। तो सेवन के फोर के प्लस सेवन के प्लस के प्लस थ्री, तीनों को ऐड करेंगे, फोर के प्लस सेवन के प्लस के प्लस थ्री, तीनों की एज का सम बराबर हो जाएगा एवरेज इंटू तीन लोग हैं तो तीन से multiply is equal to ninety nine. अब यहाँ से ऐड करेंगे four plus seven plus K, twelve times of K plus three बराबर है नाइन्टी नाइन के। दोनों तरफ थ्री माइनस कर देंगे तो ट्वेल्व के की वैल्यू आएगी twelve times of K is equal to ninety nine से थ्री घटेगा तो नाइन्टी सिक्स। दोनों तरफ अब ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे तो के की वैल्यू मिल जाएगी हमें एट। अब हमसे पूछा गया था क्वेश्चन में father और सन की एज का डिफरेंस, तो father की एज निकालते हैं। father की एज है सेवन टाइम्स ऑफ के, तो सेवन के की वैल्यू रखेंगे eight, seven into eight fifty six years आ गई father की एज, और सन की एज हमने एज्यूम करी थी के प्लस थ्री, तो के की वैल्यू एट प्लस थ्री इलेवन years आ जाएगी सन की एज। हमें बताना है इनकी एज का डिफरेंस।
तो 56 से 11 घटा देंगे तो फाइनल आंसर आ जाएगा हमारा 45 ईयर्स। ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। अब मैच करते हैं अपने options. So option number B 45 will be the right answer. Okay, thank you so much guys, मिलते हैं अब नए सवाल के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।